कांग्रेस की विग्यापन एजेंसियों ने पार्टी को लगाया करोडों का चुना हाई कमान कर रहा है जाच जी हाँ, rebellionvoice.com पे आपका स्वागत है आपने सही सुना कांग्रेस की विग्यापन एजेंसियों ने कांग्रेस पार्टी को करोडों का चुना लगाया और इसकी जाच हाई कमान कर रहा है तो आईए खबरे जानते हैं विस्तार से प्रदेश में कांग्रेस के परचार का ठेका गुजरात की एक कमपनी निक्सन लिमिटेड को दिया गया था शुरुआती छान बिन में पता चला कि इसमें लगबख 20 क्रोड़ रुपे के आस पास का घपला हुआ है एक तरफ कांग्रेस के आपसी खीचतान से जूजते हुए मध्य परदेश में अपनी सत्ताव आपसी के लिए पूरा जोड लगा है वही दूसरी और प्रदेश की परचार अजेंसी ने ऐसा घपला किया है कि हाई कमान को चुनाओ के एन बीच में यह काम दूसरे अजेंसी को देना पड़ा है ना सिर्फ दूसरे को देने का फैसला करना पड़ा बलकि इस पूरे मामले के जाच के लिए एक एजनसी भी बैठानी पड़ी निक्सन लिमिटेड को अखबार एफेम रेडियो निव चैनल में विग्यापन देने के साथ 17 जफर में होडिंग लगाने और विग्यापन तयार करने का जिम्मा सपा गया था बताया जाता है कि एजनसी ने पूरे परदेश में कॉंग्रेस के होडिंग लगाने की जिम्मादारी ली थी लेकिन असल में उसने सिर्फ बड़े-बड़े सहरे या प्रमुक इलाकों में ही होडिंग लगा है जैसी सुपर टैग लाइन निक्सन नहीं तयार की थी और इसे गुजरात में कॉंग्रेस का पर्फॉरमेंस भी शुदरा था निक्सन की पर्फॉरमेंस को देखते हुए कॉंग्रेस ने मध्य प्रदेश चुनाओं में इसी एजनसी को जिम्मा सौपा इतना ही नहीं कमपनी को बकायदा इसके लिए 100 कड़र का ठेका भी दिया गया था बताया जाता है कि पूरे मामले में गड़बड़ी की बात तब सामने आई जब एजेंसी ने प्रिंट मीडिया में बिग्यापन देने के लिए पार्टी से और पैसे की मांग की तब पार्टी को लगा कि बजट तय होने के बाद बीच चुना में अतरिक बजट क्यों मांगा जा रहा है सुत्रों के मुताबी किया जानकारी सामने आते ही प्रदेश देश कमल नाथ ने सारा मामला दिल्ली भेज दिया दिल्ली में मामला सामने आने पर हाई कमान ने जहां सबसे पहले प्रचार का काम उस एजेंसी से लेकर दूसरी एजेंसी को देने का फैसला किया हुआ ही पूरे मामले की छानबिन करने का फैसला गिया जिसकी जिम्मेदारिक पार्टी के कोश्वा ध्यक्त अमध पटेल को सौपी गई बताया जाता है कि अब जिम्मा गोल्डेन रैबिट कम्मुनिकेशन को सौपा गया है जो सीधे पटेल को रिपोर्ट कर रही है सुत्रों के मुताबिक शुरुवाती चानबिन में पता चला है कि इसमें लगबग 20 क्रोर रुपे के आज-पास का घपला हुआ है पार्टी एजनसी के साथ अपने दल के नेताओं से भी पूश्टाश कर रही है खासकर पार्टी पता लगा रही है कि किन किन नेताओं की सेफारिश के वज़े से इस एजनसी को काम सवपा गया है निक्सन ने 2013 में मद्य परदेश के लिए परचार का काम देखा था तब भी इसके काम काज और सेवाओं को लेकर पार्टी के भीतर सवाल उटे थे लेकिन दिगर नेता के प्रभाओं के चलते सब को दबा दिया गया 2013 में उनी के कहने पे इस एजनसी को ठेका दिया गया था मद्य परदेश का मामला सामने आने के बाद हाई कमान ने दूसरे राजियों में बिग्यापन का काम देख रही एजनसी और गति वीदियो पर भी एतियातन नजर रखने को कहा है तो यह था Rebellion Voice.com का एपिसोड अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक करे सब्सक्राइब करे और सेयर करे ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा आपके पास वीडियो ला सके जैहिन जै भारत